बहुत मस्त वीडियो लेके आया हूँ आप सभी के लिए। रिजल्ट आने में भी टाइम है, लगभग एक महीना बाकी है। अप्रैल फिफ्थ को ये वीडियो डाल रहा हूँ बना के, तो मैं पाँच के बाद ही आएगा ऑब्वियसली रिजल्ट, मतलब फर्स्ट वीक में सेकंड वीक के अराउंड आ जाएगा रिजल्ट। तो एक महीना बचा हुआ है। इस एक महीने के पीरियड में क्या करें, रिजल्ट आने में तो टाइम है ना। तो एग्ज़ाम हो गया, एग्ज़ाम ख़त्म और रिज़ल्ट आने से पहले इस ब्रेक में हम क्या करें, क्योंकि कॉलेज एडमिशन होने में भी अभी टाइम है। तो ये ब्रेक है, ये गैप है, इसको कैसे यूटिलाइज करें, इसी के बारे में आज का वीडियो है। तो सबसे पहले अपने नेक्स्ट डिग्री या नेक्स्ट कोर्स के बारे में रिसर्च करना शुरू करो। This is very important. आपको पता करना पड़ेगा कि अभी आप जो डिग्री करने वाले हो या कोर्स करने वाले हो, कुछ भी करने वाले हो ना, जॉब करने वाले हो, पढ़ाई छोड़ने वाले हो, बिजनेस करने वाले हो, तो क्या है वो चीज़। बिजनेस कर रहे हो तो किस चीज़ में बिजनेस करोगे, अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हो तो इंजीनियरिंग किसमें करोगे, उसमें क्या स्कोप है आगे चल के। अगर आप फार्मेसी में जाओगे तो फार्मेसी का क्या स्कोप है, ये सभी के बारे में पहले स्टडी करो। सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन है इंटरनेट पे, नहीं है तो अपने सीनियर को कांटेक्ट करो, अपने टीचर से बात करो, अपने पेरेंट्स से पता करो, अपने भाई बहन से पता करो, यूट्यूब में देखो, वेबसाइट्स पे जाके पढ़ो, तो रिसर्च करो। Basically do your research for the next course of degree. Okay, next second point है कि कोई नया स्किल सीख लो। अभी इतना टाइम है ना, आप कोई भी स्किल अगर आप चाहो शुरू करना तो एक अच्छे लेवल पे आप पहुंच जाओगे, क्योंकि एडमिशन होने में तीन चार महीने और बचे हुए हैं। अगस्त तक एडमिशन होगा, अप्रैल मई जून जुलाई, चार महीना पूरा बचा हुआ है। तो अगस्त में जाके एडमिशन होगा, तो उससे पहले आप गिटार सीखना चाहो गिटार सीख सकते हो, पेंटिंग सीखना चाहो पेंटिंग सीख सकते हो, कुकिंग सीखना है कुकिंग सीख लो। और मोस्टली म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट ही प्रेफर करते हैं, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट की गिटार हो गया, कीबोर्ड हो गया, तबला हो गया, हारमोनियम हो गया और वायलिन हो गया, कोई भी ऐसे म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट सीख लो। ओके, स्किल की बात कर रहा हूँ मैं। नेक्स्ट, अगर आप जेई वगैरह पढ़ रहे हो या नीट वगैरह पढ़ रहे हो तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करो, अच्छे से करो विदाउट एनी डिले या फिर लेजीनेस। ऐसा नहीं कि हाँ बोर्ड एग्जाम तो हो गया अभी एकदम सुस्ती से करते हैं, कोई लोड तो नहीं है, खुद पे ही है सारा चीज़, तो कभी भी करेंगे हो जाएगा। नहीं, इसको भी आप सीरियस वे में करो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन।
नेक्स्ट है कि अगर आपको वॉलंटियरिंग पसंद है, कोई चैरिटी में काम करना चाहते हो या कोई एनजीओ वगैरह में जुड़ के मदद करना चाहते हो ज़रूरतमंद लोगों को, वो भी आप कर सकते हो। वॉलंटियरिंग करो, एनजीओ में हेल्प करो, या कोई इंटर्नशिप वगैरह ट्राई करो, कहीं पे शॉर्ट टर्म कोई कोर्स हो गया, कहीं पे कुछ प्रैक्टिकल हो गया, मतलब which has nothing to do with your degree course या कुछ भी। जैसे आ, मुझे ना बचपन में ऐसे इलेक्ट्रिसिटी का काम बहुत पसंद था, तो मैंने कहीं और नहीं किया, मैं खुद ही घर पे ऐसे एक्सपेरिमेंट करने लग गया था कि ट्यूबलाइट कैसे बनाते हैं। बहुत बेसिक सा चीज़ है, बट नहीं आता है स्टूडेंट्स लोग को, नहीं आता, मुझे नहीं आता था। ट्यूबलाइट का कनेक्शन कैसे होता है, बल्ब तो लगाना आता है सबको, बट ट्यूबलाइट के अंदर एक जो चोक होता है उसको कैसे फिट करते हैं, उसका क्या काम है, स्टार्टर, वो सब सब चीज़ मैंने अच्छे से स्टडी किया, उसको कनेक्ट करके देखा, वो किया था। और उसके अलावा गार्डनिंग में जिन लोगों को इंटरेस्ट है तो गार्डनिंग में भी आप लोग जा सकते हो। ओके, नेक्स्ट, रीड बुक्स एक बहुत अच्छा सोर्स है अपने टाइम को यूटिलाइज करने का। टाइम भी निकल जाएगा, आपके अंदर नया स्किल भी आ जाएगा, नया चीज़ सीख जाओगे। तो बुक्स पढ़ो, चाहे वो स्पिरिचुअल बुक्स हो, स्टोरी बुक्स हो, फिक्शनल बुक्स हो, या साइंस एंड फिक्शन बुक्स हो, कैसी भी बुक हो आप पढ़ो। This will help in improving your reading skill. Reading skill तो बढ़ा देगा, साथ में नॉलेज भी गेन होगा। न्यूज़पेपर रीडिंग का आदत हो जाएगा, या लेटेस्ट करंट अफेयर्स के बारे में पता चल जाएगा अगर उस टाइप के बुक्स पढ़ोगे तो। रीडिंग इन जनरल बहुत अच्छी चीज़ है। वो हो जाने के बाद फिज़िकल एक्टिविटीज़ की बात करते हैं। अगर कभी आपने सोचा था कि यार फिज़िकल एक्टिविटीज़ लाइक योगा करेंगे, सूर्य नमस्कार सीखेंगे, रनिंग करेंगे, कोई स्पोर्ट्स बैडमिंटन खेल लेंगे, क्रिकेट खेल लेंगे, बट एग्ज़ाम के प्रेशर की वजह से कभी कर नहीं पाए थे, तो अभी बढ़िया टाइम है, ये टाइम को यूटिलाइज करो उस स्पोर्ट्स को ध्यान देने में, क्योंकि कॉलेज जाओगे फिर पता नहीं वहाँ पे दे पाओगे नहीं दे पाओगे टाइम, क्या पता बहुत बिजी रह जाओ। तो इस वजह से अभी का टाइम जो है, इस टाइम को यूटिलाइज करो उस स्पोर्ट्स के लिए, उस फिजिकल एक्टिविटी के लिए। नेक्स्ट है क्रिएटिव राइटिंग और ब्लॉगिंग। काफ़ी लोगों को लिखने का शौक होता है कि किसी टॉपिक में उनको अपना आइडिया शेयर करना या डिटेल में थोड़ा रिसर्च करके एलाबरेट करना उनको पसंद है। और आजकल मैं बोलूँगा कि एआई का मदद लो, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट एआई से बोल दिए राइट एन एसे और blog post on this topic, ऐसा मत करो। करो भी तो उसका पॉइंट लो, बट खुद का वहाँ पे वर्ड्स यूज़ करो, क्रिएटिविटी यूज़ करो, वैसे करके लिखो, ठीक है, डायरेक्ट कॉपी पेस्ट मत करो। और उससे आप आगे चल के वेबसाइट भी बना सकते हो और उसमें प्रमोशन वगैरह कर सकते हो, पैसे भी कमा सकते हो। अच्छा, देन उसके बाद बात करते हैं कि जिन लोगों को घूमना फिरना पसंद है ना, ट्रैवल करो, एक्सप्लोर करो, ये भी ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि हमेशा बस आप कॉपी किताब में घुसे रहोगे, थोड़ा सा ट्रैवल भी करो। फैमिली का प्लान भी बन रहा होगा कहीं, अभी बहुत गर्मी है हर जगह, तो थोड़ा सा कोल्ड प्लेसेस में आप प्लान कर सकते हो, क्योंकि विंटर्स में आप कोल्ड प्लेसेस नहीं जा सकते बिकॉज वो और ज़्यादा ठंड होता है उस जगह पे। बट समर्स में क्या होता है, थोड़ा सा मेल्ट होने लगता है आइस वगैरह, तो आप विजिट कर सकते हो, ज़्यादा ठंड नहीं होता, ओके, और ज़्यादा गर्मी तो बिल्कुल नहीं होती, तो आप जा सकते हो वैसे जगह पे। अगर आप फैमिली ट्रिप ऐसे प्लान कर रहे हो तो ट्रैवल करो, okay, that is one more thing. क्योंकि समर वेकेशन का छुट्टी काफ़ी लंबा होता है, ऐसे स्कूल टाइम में भी देखे होगे, तो utilize that break no. And last but not the least, socialize करो, नए फ्रेंड्स बनाओ, बातें करो और एक दूसरे से इंटरेक्ट करो, सीखो। अगर आप इंट्रोवर्ट हो, ठीक है, कोई गलती नहीं है, कोई गलत नहीं है इंट्रोवर्ट होना, बट अगर आपको डर है, आप चाहते हो थोड़ा सोशलाइज होना, बट फिर भी आप इंट्रोवर्ट हो, तो आप खुलना चाहते हो तो बात करो, नए फ्रेंड्स बनाओ। ऑनलाइन फोरम्स हैं, ऑनलाइन तो आपको पता ही है, ये तो मैं क्या ही बताऊंगा, Instagram वगैरह आप रैंडमली हाय हेलो कैसी हो मैसेज कर लेते हो किसी को भी, तो ये सब तो कर ही सकते हो। बेसिक चीज़ है, नए दोस्त बनाओ। यही थे कुछ कुछ पॉइंट्स जो कि मैंने सोचा अगर एक स्टूडेंट रिजल्ट के लिए वेट कर रहा है और पता है कि ठीक है अच्छा जाएगा रिजल्ट या जो भी कॉलेज एडमिशन हो जाएगा, उससे पहले क्या क्या कर सकता है, तो मैंने एक पॉइंट बना और सोचा कि आप सभी के साथ शेयर करूं जो कि आपको हेल्प करेगा आगे चल के अपने लाइफ में, करियर में करेगा नहीं करेगा डिफरेंट थिंग, बट लाइफ में तो ज़रूर करेगा। और लाइफ जीना बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग लाइफ जीना ही भूल जाते हैं, ये वो के चक्कर में भागते रहते हैं भागते रहते हैं। थोड़ा सा पॉज लो, सोचो और इस ब्रेक को यूटिलाइज करो। आई होप थोड़ा सा अलग वीडियो था और मदद मिलेगी इस वीडियो से आप सभी को। ओके, वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिल रहे होंगे अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.